ਤਾਂ ਜੇਕਰ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਦੂਰ ਰੱਖਣ ਦੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਦੇਖੋ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ।
जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस वक्त की बड़ी अपडेट sidhu moosewala की माता charan kaur जी की Pregnancy को लेकर सामने आई है। Pregnancy की खबर लीक होते ही, वायरल होते ही sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी का आज चौथे दिन जो है बहुत बड़ा बयान सामने आया है। उनका गुस्सा फूटा है। charan kaur जी जो है भड़क उठी हैं। आखिर क्यों आग बबूला हुई माँ charan kaur जी, चलिए आपको बताते हैं। खबर वायरल होते ही जो है आपको बता दें तबाही मच गया पूरे पंजाब के अंदर। आपको बता दें sidhu moosewala जी के दुश्मनों के अंदर जो है ज्वालामुखी फटने लगी कि आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है। सभी शॉक हो गए कि ये खबर कैसे आ सकती है, क्या ये खबर सच है। तो पहले तो हम आपको बता दें ये खबर बिल्कुल पूरी तरह से सच है कि sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट है। एक बार हमने सुना, हमारे पास ये अपडेट आई थी तो हम आपको बता दें हम भी शॉक हो गए थे कि क्या ऐसा पॉसिबल है। लेकिन हाँ बिल्कुल, जब हमने छानबीन की, जांच की, पड़ताल की तो हमें पता चला कि वाकई सिद्धू की माता charan kaur जी जो है प्रेग्नेंट है। लेकिन Pregnancy की खबर जो है वो किसी से शेयर नहीं करना चाहती थी, लेकिन उनके परिवार के तरफ से ही ये खबर जो है लीक की गई। पहले आप सबको याद होगा जब sidhu moosewala जी की हत्या हुई थी, किस तरह से दर्दनाक हत्या हुई थी और हत्या किस वजह से हुई थी, मेन रीजन यही था सिक्योरिटी लीक होने की वजह से। अब आपको बता दे सिद्धू की माता charan kaur जी के जान के पीछे तो वैसे ही पड़ा हुआ है Lawrence Bishnoi, गोल्डी बरार, लेकिन अब एक जान के अंदर दूसरा जान इस वक्त जो है मौजूद है और उसे लेकर ही प्राइवेसी जो है बना रखी थी सिद्धू के पेरेंट्स ने। अब तक जो इस बात का खुलासा नहीं किया था, यही रीजन था कि चीजें बाहर ना जाए, लीक ना हो, ताकि जो है सारी चीजें आराम से हो सके। लेकिन अब उनके लिए मुसीबत जो है पहले से ज्यादा बढ़ गई है। अब चार दिन हो गए हैं इस खबर को और आज चौथा दिन जो है सिद्धू के पेरेंट्स का गुस्सा फूटा है इस Pregnancy की खबर लीक होने के बाद। सिद्धू के पेरेंट्स की तरफ से आखिरकार क्या बयान आया है Pregnancy की खबर को लेकर लीक होने के बाद जो है उन्होंने क्या अपनी बातें रखी है बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें सिद्धू की माता charan kaur जी जो है प्रेग्नेंट है और अगले महीने बच्चे को जन्म भी देने वाली। जी हाँ, मार्च महीने में डिलीवरी होगी और उनकी उम्र अट्ठावन साल है। sidhu moosewala अपने माता-पिता के इकलौती संतान, लेकिन अट्ठाईस साल की उम्र में ही उनकी निर्मम हत्या कर दी गई। लॉरेंस और गोल्डी के द्वारा जो है इसकी जिम्मेदारी भी ली गई कि हाँ हमने हत्या करवाई है। अब सिद्धू की माता को कोई शौक नहीं है दोस्तों कि इस उम्र में वो प्रेग्नेंट हो, लेकिन उन्हें ऐसा करना पड़ा। जी हाँ बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, उन्हें मजबूरन ऐसा करना पड़ा, कोई वो खुशी से नहीं कर रही हैं ये काम। जो लोग ट्रोल कर रहे हैं इस खबर के लीक होने पर, उन्हें ये कह रहे हैं कि दादी बनने की उम्र में जो है माँ बनने जा रही हैं, शर्म आनी चाहिए। तो हम उन लोगों को साफ तौर पे बता दें कि सिद्धू की माता charan kaur जी को भी ये बात पता है कि वो दादी की उम्र की हैं और माँ बनने जा रही है, वो उन्हें भी पता है ये बात, लेकिन उन्हें ऐसा करना पड़ रहा है। वो खुशी खुशी नहीं कर रही है, मजबूरन कर रही हैं।
साफ तौर पे आपको बता दें, उनके परिवार की तरफ से जो है ये बात कही गई है। आज सिद्धू के पेरेंट्स तो पूरी तरह से सामने नहीं आए और अभी आना भी नहीं चाहते, क्योंकि अगर वो आएंगे और कुछ भी बोलेंगे अपने मुंह से तो बात का बतंगड़ बन जाएगा। बिना बोले तो इतना कुछ बतंगड़ बन रहा है अभी सोशल मीडिया पर, आगे और भी जो है बनना शुरू हो जाएगा। इसलिए वो अभी नहीं आ रहे हैं सामने, लेकिन उन्होंने लिख कर जो है अपनी बातों को अपने परिवार के द्वारा जो है बातें कहलवाई हैं और साफ तौर पे ये बातें कहलवाई हैं जो कि वो गुस्से में भी दिख रहे थे। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि पहले भी हमारे सिद्धू की हत्या जो है इसी वजह से की गई कि सिक्योरिटी लीक की गई, और अब जो है Pregnancy की न्यूज लीक करने के बाद, खबर लीक करने के बाद जो है खतरा मंडरा रहा है उनके पेरेंट्स के ऊपर, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस किसी ने भी किया है उसे ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। साफ तौर पे sidhu moosewala जी के परिवार की तरफ से ये बातें कही गई है कि हम बच्चे की सुरक्षा के लिए जो है काफी ज्यादा चौकन्ने हैं और, और लोगों से भी ये बात की अपील की गई है कि हवेली पर आकर sidhu moosewala की माता charan kaur जी से मिलने की जिद ना की जाए, क्योंकि वो अभी किसी से नहीं मिल सकती हैं और ना ही अभी वो मिल पाएंगी ऐसी हालात में। तो अभी जो है ये अपील की गई है कि कोई भी आकर जो है उन्हें परेशान ना करे हवेली पर। वहीं आपको ये भी बता दें, इसी मार्च के महीने में जो है sidhu moosewala जी का पुनर्जन्म होने जा रहा है। सिद्धू के फैंस में खुशी की लहर है इस वक्त। कुछ ऐसे लोग हैं, चंद लोग कह सकते हैं, जो इस खबर को सुनने के बाद ना खुश हैं और तरह-तरह की बातें कर रहे हैं, सिद्धू के पेरेंट्स को ट्रोल कर रहे हैं। वेल, आपकी क्या राय है इस बारे में? जो भी आपकी राय है sidhu moosewala जी के पुनर्जन्म को लेकर, जो sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट है, डिलीवरी होने वाली है, इसे लेकर आपकी क्या राय है, आप कितने खुश हैं, जो भी आपकी राय हो जरूर कमेंट कीजिएगा। साथ ही जस्टिस फॉर sidhu moosewala भी जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों। और चैनल को अब तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो BOLLYWOODKIDEEWANI चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।